नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आसीस और आप देख रहे हैं लर्ड नुगल चेनल दोस्तों आज मैं बहुत ही अच्छी चीज लेका हूँ आप पिलिए तो दोस्तों हम लोग अगर आफिस में काम करते हैं तो हमें अक्सर जरूवत पढ़ते रहती है किसी को डॉकुमेंट सोगर भेजने की यहां से वहां कुछ भी भेजना हुआ तो हमें एक इन्वलप में उसका एड्रेस लिखना पड़ता है एड्रेस लिख के उसे हम भेजते हैं और एड्रेस भी हमें वाट्सप से मगाना पड़ता है या कहीं कहीं से हमें इकठा करना पड़ता है फिर उसके आद हम उसको मैसेज में मगा के वहाँ पे envelope में लिखके फिर उसके आद भेजते हैं लेकिन हम जो हम लोग जिसको भेजते हैं envelope वोगर किसी को इनवाई सी भेजना हुआ तो उस customer का address हमारे lasers में already रहता ही है जैसे मैं कोई एक laser open करता हूँ यहाँ पे तो यहाँ पे कोई सा भी एक laser open करूँगा तो इसमें हमारा full address वगरा सारा चीज रहता ही है अगर आप more detail में यहाँ पे जाएंगे तो उसका आपको contact detail वगर भी यहाँ पे दिख जाता है तो हम लोग चाहें तो यहीं से हम लोग envelope को print करके सामने वाले party को भेज सकते हैं वाउचर में जाते हैं और यहाँ पे party का name हम लोग इंटर करें अभी जैसे मैं आपको दिखाता हूँ यह मैंने यह party का name यह चूच किया और यहाँ पे side में आपको दिख रहा होगा envelope print करके तो मैं जैसे इस पे click करूँगा तो इसके preview में जाऊँगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यह landscape mode में आ रहा है और यहाँ पे आपका envelope जो है यहाँ पे address, phone number, email, pin code जो भी चीज़े आप लेजर के अंदर डालेंगे और सभी चीज़े आपको यहाँ पे दिख जाती है लेकिन यह जो है envelope print करके जो option है यह आपको नहीं मिलेगा tally के अंदर में इसको हम लोग एक tdl के थूँ यहाँ पे ला सकते हैं तो अभी मेरे पा tally में डालने के लिए इसका हम path copy कर लेते हैं property में जाके यहाँ से security में जाने समय इसका पत यहाँ से मिल जाएगा control C करके copy करेंगे इसका tally में जाके हम लोग यहाँ पे help में चले जाएंगे tdl and add-on और manage local tdl और यहाँ पर जो भी खाली जगह होगी वहाँ पर इसे paste कर देंगे path को और इंटर करेंगे और save कर लेंगे तो यह चीज आपका tally, rp9 और prime दोनों में आप use कर सकते हैं अभी यह इंटर हमें करने के बाद में हम लोग किसी भी voucher में जाएंगे आपका चाहे वो general payment sales purchase कोई सा भी आपका voucher type हो वहाँ पर आपको जाना है उसके आद आपको party का name select करना है आप जिस भी party को billing कर रहे हैं या जिसको भी आप डेविट credit कर रहे हैं आप उसको नाम select करने के बाद में आपका cursor यहाँ पर जैसे है तो आप यहाँ पर envelope print कर सकते है तो अभी आप इस पर click करेंगे और आप print एक निकाल सकते हैं जैसे मैं एक print यहाँ पर दे देता हूं कि मैं इसको save कर लेता हूं PDF में enp.pdf आप लोग direct system में computer में इपने printer से निकाल सकते हैं अभी जैसे मैं इसको open करता हूं PDF फाइल को जो भी हमने print निकाला है तो अभी आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से अपना यहाँ पर आ जाएगा अगर मैं इसको थोड़ा सा इसको छोटा करता हूं तो यहाँ पर आपकर इस तरीके से आ जाएगा यहाँ उपर में बीचो बीच और भी अगर आप इसको आगे पीछे करना चाहें तो आप कोट को change कर सकते हैं तो यहां पे जो spaces जो दिये हुए हैं left से, top से, right से यह spaces को आप change कर सकते हैं तो अगर आप spaces change करेंगे तो आपको यहां पे सभी fields में यह चीज को change करना पड़ेगा तो इस तरीके साब space को कम ज़्यादा आगे पीछे बढ़ा सकते हैं यहां से और आपको जैसा चाहिए वैसा आप ला सकते हैं इसको तो दोस्तो मैं इसका link दे रहा हूँ आप इसको जरूर डाउनलोड करिए बहुत ही बढ़िया चीज है आपके लिए काफी ज्यादा helpful हो जाएगी तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लिशे लाइक शेर जरूर कर दीजे और इसमें कुछ एडिसंस चाहिए आपको तो आप जरूर कमेंट करिए मैं एड करूंगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लिश सब्सक्राइब करकर रखिए मैं ऐसी चीजे आपके यह लाता रहता हूं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए दन्यवाद